हलो दोश्तों हमारे चैनल अम्रीत कोचिंग सेंटर में आप सभी का स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे दा इंड ओफ आट टोइच का पार्ट टू इसके पहले आप लोगों ने पढ़ा पार्ट वन इस कहाने में एक कचुए का अंध होता है और किस तरीके से उसका अंध हो क्लाइब ऑन दे बैक आफ और वन आफ अस यह तुम हम किसी यह तुम हम में से किसी एक की पीट पर भी चड़ें यू आ शेओ टू फाल आफ अगें तुम निश्चित ही गिर जाओगे अब कलहन से जो राते हैं वह खचुए से काते हैं यह तुम हमारे दोनों में से किसी के पीट पर बैठते हो तुम फिर दुबारा गिर जाओगे आइल टेल यू हाओ शेर्द टर्टोइज कचुए ने कहा मैं तुम्हें बताऊंगा कि कैसे होगा आई हैं वेरी स्ट्रॉंग जाज मेरे मुह में मजबूत जबड़ा है अब कचुए उन दोनों से करता है अपना बिचार प्रकट करता है कि मेरे मुह में बहुत मजबूत जबड़ा है कि यू बहुत सेल टेक होल्ड आफ आज स्टिक एट इच एंड तुम दोनों को यह तुम दोनों को दोनों शिरो से सड़ी को अपने मुह से पकड़ना है अब कचुए बताता है कि मेरे मुह में पकड़ोगे, while I hold on to the middle with my jaws, और उस चड़ी को अपने जबडे के बीच में से मैं पकड़ लूँगा, अब खचुवा काता है, तुम दोनों लोग जो इस्टीक है चड़ी है, उसको एक एक साइट करके पकड़ लीजिए, मैं बीच में पकड़ लेता हूं, what do you think of this, तुम इसक के बारे में क्या सोचते हो, this seems rather a good idea, sad the geese, कलहंस ने कहा, यद विचार तो अच्छा है, यनि कलहंस जो रहते हैं कि यह विचार तो अच्छा है, अब सभी लोग अपना विचार करते हैं, फिर आगे करते हैं, but are you sure, you can hold on tight enough, परंतु क्या तुम्हे यह विश्वास है, कि तुम इसे कस कर पकड़ लोगे, दोनों का लहन से बोलते हैं, कि तुम्हे विश्वास है, कि तुम छड़ी को कस कर पकड़ सकते हो, if you should let go of the stick, यद तुम से यह छड़ छूट गई तो, you'll fall down, तुम नीचे गिर जाओगे, and be killed, और मर जाओगे, अब जो है, वो stick की बात करते हैं, कि पकड़ अगर तुम नहीं पकड़ पाओगे, यदि stick छड़ी जो रता वह छूट जाएगा, तो तुम नीचे गिर जाओगे, और मर जाओगे, you may trust me for that, said the tortoise, उसके लिए मुझे, तुम मुझे पर भरोशा कर सकते हो, कुलहंस ने कहा, यहीं, खचुए ने कहा, कि इसके लिए तुम मुझे पर विश्वास कर सकते हो, I'll hold on tight enough, मैं इसे बहुत कसकर पकड़ूँगा, और you need not be afraid, तुम्हें डरने की आओ सकता, नहीं है, but sad one of the geese, लेकिन एक कुलहंस ने कहा, you must excuse my mentioning it, आपको मेरा या उल्ले करने के लिए छवा करना होगा, अब जो है वे सब आपस में बात करते हैं, छड़ी लाते हैं, छड़ी को दोणों कलहंस पकड़ते हैं दोणों साइड से और बीच में खचुइक को पकड़ते हैं, पकड़ने के लिए काते हैं कि यदि छड़ी छूट गया क्योंकि वह दोनों लेके उड़ेंगे छड़ी छूट गया तुम मीचे गीरोगे और मर जाओगे यदि तुम्हें बात करने का सौख है दोनों काते हैं कि तुम्हें बात करने का सौख है यदि तुम भूल गए और बात करने लगे देयर उड़ी इन एंड आफ एवरिफिंग तो सब कुछ खत्म हो जाएगा दोनों काते हैं कि तुम बात करने लगे तो सब कुछ खत्म हो जाए क्योंकि बात करोगे छड़ी छूड़ी आएगा नीचे घिरोगे और मारे जाओगे इस पर खच्वे को क्रोध आ गया नॉंसेज वह चिलाया और बोला बेवकूफ क्या तुम यह सोचते हो कि मुझे यह नहीं पता वेन इट इज वाइस तु होल्ड माई टंग कब अपनी जबान बंद रखनी है क्चवा को गुशा आता रह बोलता है वेवकूफ क्या तुम्हें यह पता नहीं है क्या तुम्हें नहीं जानते हो मुझे नहीं पता है कि कम बंद रखना है या जबान बंद रखनी है कलांस ने कहा ठीक है हम तयार है आल थ्री फ्रेंट्स लुक्ड अराउंड तीनों दोस्तों ने इधर दोर देखा और एक मजबूत छड़ पेड के नीचे पड़ी देखी अब यह तीनों जो है मित्र इधर दोर देखते हैं और आपस में बातचीत करते हैं और उन्हें एक मजबूत छड़ी मिलती है एक पेड के नीचे फिर आगे क्या करते हैं कि दोगीज तुक होड़ आप देखी इंड़ इस टीक इन देर विक्स मतलब होता है चोच दोनों कलहंसों ने छड़ का सीरा अपनी चोच में दबाया कच्वे ने अपने जबडे से छड़ का मध्यम भाग पकड़ लिया अपने जबान में जबडा में दबा लिया देन दगीज रोज ओप इंटो दा एयर विद देर स्ट्रॉंग विंग्स तब कलहंस अपने मजबूत पंखो की सहाता से उड़ने लगे और आप दे फ्लिव और उड़ गये प्रारब में खचुवा इस प्रकार चलने पर पहले तो घबडाया बर्ट ही हेल्ड ओन ब्रेवली परंतुवा बहादुरी से उसे पकड़े रहा और इट सीम्ड एज अल डेंजर वर ओवर और ऐसा लगने लगा की खत्रा तल गया है अब खचुवा जो है पहले तो घबडाया लेकिन उसको कस कर पकड़े रखा अब खचुवा के बाद में यहां लगने लगा की अब तो खत्रा तल गया है बट अनफार्चुनेटली परंत दुरभाग से एज दे वर गिटिंग क्वाइट नियर अनदर पूल जब वह दूसरे तलाप के पास पहुचने वाले थे पूल का मतलब होता है तलाप यसे जब वह दूसरे तलाप पहुचने वाले थे जहां खचुए ने सरण लेने की सोची थी वे खेत में दो किसानों के उपर से गुजरते उन्होंने उपर देखा और आश्चर से कलहंस को खचुए को ले जाते वे देखा अब उन्होंने जब उपर जो किसान थे खेत में उन्होंने उपर देखा तो दो कलहंस खचुए को ले जा रहे थे हो हो shouted one of the farmer यह किसान यह देखकर चिलाया हो हो look at the flying tortoise उड़ते वे खचुए को देखो what till he falls said the other दूसरे ने कहा उसके गिरने की प्रतिच्छा करो अब वे चिलाने लगे जो किसान थे करने लगे कि अब उसका इंतिजार करो यह नहीं खचुए कि गिरने का इंतिजार करो then we'll take him home and he'll make us a good dinner तब हम उसे घर ले जाएंगे और हमारे रात के खाने का प्रबंद हो जाएगा no say the first नहीं पहले ने कहा we'll cook him and eat him here हम उसे पकाएंगे और यहीं खाएंगे दो किसान आपस में बात कर रहे होते हैं खचुए का गिरने का इंतिजार करो तो पहला कहता है कि हम मारा जो रात का भोजन बन जाएगा प्रबंद हो जाएगा लेकिन दूसरा बोलता है कि हम यहीं पकाएंगे और यहीं खाएंगे कच्चुए ने जब सब्द सुना विशाइड हिमसेल विद एंगर तब उसे बहुत क्रोध है कच्चुए इस बात को सुनता है तो उसे बहुत क्रोध हो जाता है वह भूल गया कि वह कहां था और किसानों को चिलाते विए बुरा बला कहने लगा उनको कोशने लगा कर्ष मतलब होता है श्राप तू हेल विद यू इस आउटेट एट देम भाण में जाओ तुम उसने उन पर चिलाया और किसानों को भाला बुरा कहने लगता है चिलाते विए काता है कि तुम भाण में जाओ जैसे ही उसने अपना मुँ खोला उसका छड से नियंतरर छूट गया अब जैसे वह चिलाता है उसको किसानों को भाला बुरा कहता है मुँ खोलना ही पड़ा तो उसका जो मुँ से छड छूट गया एंड ही फेल डाउन टू दे ग्राउंड और वह जमीन पर गिर गया एंड देट वाज दा एंड आफ टटोईज हू कुट नाट होल्ड ही टंग और यह उसका चुए का अंत था जो अपनी जीव पर नियंतरर न रख सका यह अपनी जुबान पर नियंतरर नहीं रख सका इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए या किसी भी लेशन का आप बनवाना चाहते हैं सरल हिंदी अनुवात के साथ इसी प्रकार से पढ़ना चाहते हैं तो लेशन का नाम और क्लास का नाम लिखकर कमेंट बोक्स में जरूर लिखेगा और हम आप तक जरूर पहचाएंगे इसी तरीके से पढ़ा कर तो उमीद करते हैं यह लेशन आपको समझ में आया होगा और हम आपको पढ़ाते रहेंगे आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें